हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है हमारे new trick with DD channel में। आज अपन बात करेंगे vision ias test series 16 का। ये दोस्तों फोर्थ पार्ट है और इसमें भी हम हर क्वेश्चन को पूरे डिटेल के साथ देखेंगे ताकि एक क्वेश्चन से कम से कम पाँच क्वेश्चन आप खुद बना सकें। और दोस्तों बीच बीच में हम टेक्स्ट भी देखेंगे ताकि जो क्वेश्चन आप पढ़ें वो आपको ज़्यादा दिन तक के लिए याद हो जाए और आप वीडियो के बीच में किसी भी तरह से बोर ना हो। और दोस्तों कृपया वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि जो ट्रिक्स बताए जाएं वो आपको मिल सकें। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। क्वेश्चन नंबर इकसठ है कि असहयोग आंदोलन को वापस लेने के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया है कि असहयोग आंदोलन को वापस लेने की घोषणा बारदौली प्रस्ताव में की गई थी और दूसरा दिया है कि चौरी चौरा की घटना ने गांधी जी को यह आंदोलन वापस लेने के लिए प्रेरित किया। तो इनमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा सही नहीं है। तो अब अपन देखें जो असहयोग आंदोलन को गांधी जी ने वापस ले लिया था तो उसके बारे में बताना है कि कौन से सही नहीं है। तो इसमें जो पहला दिया है कि असहयोग आंदोलन को वापस लेने की घोषणा बारदौली प्रस्ताव में की गई थी, तो यह वाला तो बिल्कुल सही है, लेकिन इसमें बताना है कि कौन से सही नहीं है, यानी कि जो पहला वाला है ये वाला तो बिल्कुल सही रहेगा और जो इसमें दूसरा दिया है कि चौरी चौरा की घटना ने गांधी जी को यह आंदोलन वापस लेने के लिए प्रेरित किया था, तो ये वाला भी बिल्कुल सही है, लेकिन इसमें बताना है कि कौन सा सही नहीं है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, आंसर नंबर इसका डी हो जाएगा कि ना तो एक और ना ही दो। और ये जो चौरी चौरा घटना है ये 4 फरवरी 1922 को घटित हुई थी, जिसमें जो असहयोग आंदोलन थे और जो पुलिस थी उनके मध्य में टकराव हो गया था, जिसके कारण उन्होंने एक पुलिस स्टेशन पर आग लगा दी थी, जिसके कारण इसमें 23 पुलिसकर्मी की मृत्यु हो गई थी और इसके साथ में जो 3 नागरिक थे उनकी भी मृत्यु हो गई थी। और फिर ये जो हिंसा फैली थी इसी को देखते हुए गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था। और यह जो बारदौली सत्याग्रह था ये 12 फरवरी 1922 को घटित हुआ था और जिसके कारण से इसमें एक प्रस्ताव पारित किया जाना था और उस प्रस्ताव को लेकर जो गांधी जी थे उन्होंने फिर अपना असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था। और अब अपन चलते हैं question number next, question number बासठ है कि डिजिटल तकनीक के संदर्भ में सुपर ऐप क्या है। तो इसमें जो ए नंबर दिया है कि बैंकिंग लेन देन में ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए एक एप्लीकेशन है और बी नंबर दिया है कि किसी भी मालवेयर से डिजिटल अवसंरचना की सुरक्षा के लिए एक एप्लीकेशन। इसमें जो मालवेयर है इसका मतलब होता है जो बाहर से ऐसे वायरस आ जाते हैं जिसके कारण जो हमारा कंप्यूटर होता है वो हैक हो जाता है, वही कहलाता है मालवेयर। और इसमें जो सी नंबर दिया है कि आतंकवादियों की स्पष्ट गतिविधियों की निगरानी के लिए राष्ट्रीय सुरक्षा एजेंसी द्वारा विकसित एक एप्लीकेशन है, जबकि डी दिया है कि उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इनमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें जो डिजिटल तकनीक के, के संदर्भ में सुपर ऐप आया है ये क्या है। तो इसमें जो ए नंबर दिया है कि बैंकिंग लेन देन में ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए एक एप्लीकेशन है, तो ये वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा। और इसमें जो बी दिया है कि यह एक प्रकार से डिजिटल अवसंरचना की सुरक्षा करने के लिए एक एप्लीकेशन है, तो ये वाला भी बिल्कुल गलत हो जाएगा। और इसमें जो सी नंबर दिया है कि आतंकवादी की स्पष्ट गतिविधियों की निगरानी करने के लिए राष्ट्रीय सुरक्षा एजेंसी द्वारा विकसित एक एप्लीकेशन है, तो ये वाला भी बिल्कुल गलत हो जाएगा। यानी कि इसका सही आंसर तो हो जाएगा आंसर नंबर इसका डी हो जाएगा कि उपरोक्त में से कोई नहीं। और अपन देखें जो इसमें सुपर ऐप है इसका मतलब होता है कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाना जिसमें विभिन्न प्रकार की सेवाएं प्रदान करता हो। जैसे अपन देखें जो चीन का भी चैट ऐप है, यह एक मैसेजिंग ऐप है, लेकिन इसमें विभिन्न प्रकार के काम होते हैं, जैसे कि इसी से आप भुगतान कर सकते हैं, इसी से आप मार्केट कर सकते हैं, यानी कि पूरी शॉपिंग कर सकते हैं, इसी से आप खाना ऑर्डर कर सकते हैं और इसी से आप कार बुक कर सकते हैं, यानी कि जो कैब सेवाएं होती हैं वो भी आप ले सकते हैं। यानी कि एक प्रकार से जो ऑल इन वन ऐप होता है उसी को कहते हैं सुपर ऐप है। और अभी जो भारत में सुपर ऐप की घोषणा की है वो की है जो टाटा समूह है उन्होंने घोषणा की है। और अब चलते हैं question number next. Question number तिरसठ है कि निम्नलिखित में से कौन से अपरिवर्तनवादियों के रचनात्मक के कार्यक्रम के घटक थे। पहला दिया है हिंदू मुस्लिम एकता को प्रोत्साहन, दूसरा दिया है अस्पृश्यता उन्मूलन, तीसरा दिया है परिषद में प्रवेश और चौथा दिया है स्वदेशी उद्योगों को प्रोत्साहन। तो इनमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें कि इसमें शब्द आ रहा है अपरिवर्तनवादी, मतलब कि जो परिवर्तन होता है उसके विरोधी, उसी को बोलते हैं अपरिवर्तनवादी। और इसी के बारे में अपन को बताना है कि इसमें कौन-कौन से घटक शामिल किए गए हैं। तो इसमें जो पहला दिया है कि हिंदू मुस्लिम एकता को प्रोत्साहन करना, तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि जो अपरिवर्तनवादी थे मतलब कि जो परिवर्तन विरोधी थे, तो उनका मुख्य उद्देश्य यही था कि जो हिंदू मुस्लिम हैं उसके एकता को प्रोत्साहन करना। और इसके साथ साथ जो अस्पृश्यता उन्मूलन है उसको भी बढ़ावा देना। और इसमें जो तीसरा दिया है कि परिषद में प्रवेश करना ये कार्यक्रम के घटक थे, तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि जो परिवर्तन विरोधी यानी कि जो अपरिवर्तनवादी थे तो उन्होंने परिषद में प्रवेश करने का विरोध किया था, ना कि परिषद में प्रवेश किया था। और इसमें जो चौथा दिया है कि स्वदेशी उद्योगों को प्रोत्साहित करना, तो ये वाला भी बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि जो परिवर्तन विरोधी थे यानी कि जो अपरिवर्तनवादी थे तो उनके जो रचनात्मक कार्य के घटक थे तो उसमें किसी भी जगह पर स्वदेशी उद्योग को प्रोत्साहित करने वाले घटक शामिल नहीं हैं, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका ए हो जाएगा कि केवल एक और दो सही है। और अब अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर चौंसठ है कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया है उन्होंने अल हिलाल नामक एक उर्दू साप्ताहिक पत्र प्रकाशित किया। दूसरा दिया है कि वह अंग्रेजों के प्रति वफादार अलीगढ़ विचारधारा के विरुद्ध थे। तीसरा दिया है कि वह उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री बने। तो इनमें से आपको बताना है कि इसके कौन-कौन से कथन सही है या हैं। और अब अपन देखें जो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हैं, इनके संदर्भ में अपन को बताना है कि कौन-कौन से कथन सही हैं। तो इसमें जो पहला दिया है कि उन्होंने अल हिलाल नामक एक उर्दू साप्ताहिक पत्र प्रकाशित किया था, तो यह वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और इन्होंने इसका प्रकाशन सन 1912 में किया था और इसका मुख्य उद्देश्य था कि हिंदू मुस्लिम जो एकता है उसको बढ़ावा देना। और यह जो साप्ताहिक पत्र है इसको फिर 1914 में बंद भी कर दिया था, यानी कि इस पर प्रतिबंध लगा दिया था। और यह कहकर प्रतिबंध लगाया था कि यह जो पत्र है यह अलगाववादी विचारों का प्रचार करती है, इसीलिए इस पर 1914 में पूर्णतः प्रतिबंध लगा दिया था। और इसमें जो दूसरा दिया है कि वह अंग्रेजों के प्रति वफादार अलीगढ़ विचारधारा के विरुद्ध थे, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो तीसरा दिया है कि वह उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री बने, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा। और जो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हैं ये पहले शिक्षा मंत्री तो रहे थे, लेकिन जब तक इनकी मृत्यु नहीं हो गई यानी कि सन उन्नीस सौ अंठावन तक ये शिक्षा मंत्री के पद पर ही बने रहे। और इन्होंने इस पद पर बनकर बहुत सारे शिक्षा क्षेत्र में कार्य किए, जिसके कारण इन्हें सन उन्नीस सौ बानवे में मरण उपरांत भारत का जो सर्वोच्च नागरिक है सम्मान है यानी कि भारत रत्न है उससे इनको सम्मानित किया गया था। यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका बी हो जाएगा कि एक, दो और तीन इसका सही आंसर है। और अब अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है कि छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 ने भारत के संविधान में निम्नलिखित में से कौन सा या से नया या नए अनुच्छेद अंतः स्थापित किया या किए। पहला दिया है अनुच्छेद 21 का का, दूसरा दिया है अनुच्छेद 45, तीसरा दिया है अनुच्छेद इक्यावन का का। तो इनमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा उत्तर सही है। तो अब अपन देखें जो छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 हुआ था, तो इसके संदर्भ में अपन को बताना है कि इसमें कौन सा नया अनुच्छेद जोड़ा गया था या कौन से नए अनुच्छेद जोड़े गए थे। तो इसमें जो पहला दिया है कि अनुच्छेद 21 का का, तो यह वाला तो बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि जो अनुच्छेद 21 का का है यानी कि जो 21 का ए नंबर है उसमें कहा गया कि जो शिक्षा का अधिकार है उसको बढ़ा देना, यानी कि राज्य जो है वो छः वर्ष से चौदह वर्ष तक की आयु वाले जो सभी बालक हैं उनके लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करेगा और ऐसी कोई रीति भी बनाएगा। इसलिए जो पहला वाला कथन है ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि अनुच्छेद 45 को अंतःस्थापित किया गया था, तो ये वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि जो अनुच्छेद 45 है तो इसमें कहा गया था कि जो राज्य है वो सभी बालकों को 6 से 14 वर्ष की आयु पूरी करने तक जो प्रारंभिक बाल अवस्था है उसका देखरेख करेगी और जो उसका शिक्षा है उसका देने का उपबंध भी करेगी। और इसमें जो तीसरा है कि अनुच्छेद इक्यावन का का को अंतःस्थापित किया गया था, तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि जो अनुच्छेद इक्यावन का का है इसमें एक नया अनुच्छेद जोड़ा गया था, ना कि अनुच्छेद इक्यावन जोड़ा था। यानी कि जो अनुच्छेद इक्यावन में जो ग्यारहवां नंबर का यानी कि जो के नंबर का अनुच्छेद था तो उसे अंतःस्थापित किया था, ना कि पूरा अनुच्छेद इक्यावन का का को स्थापित किया था। और इसमें कहा गया था कि माता-पिता या कोई संरक्षक हैं वह छः वर्ष से चौदह वर्ष तक की आयु वाले अपने यथास्थिति बालक हो गया या प्रतिपाल के लिए शिक्षा के अवसर प्रदान करेंगे। और यही कहा गया था अनुच्छेद इक्यावन का जो ग्यारह नंबर है, लेकिन जो अनुच्छेद इक्यावन है इसको अंतःस्थापित नहीं किया था, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका ए हो जाएगा कि केवल एक सही है। और अब अपन चलते हैं question number next. Question number छियासठ है कि गदर सप्ताह के पत्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया है कि यह युगांतर आश्रम द्वारा आरंभ किया गया साप्ताहिक था। दूसरा दिया है कि गदर का प्रथम अंक गुरुमुखी में प्रकाशित हुआ था। इसमें जो गदर शब्द आ रहा है इसका मतलब है जो विद्रोह उसी को कहते हैं गदर। और इसमें जो तीसरा दिया है कि यह अपनी विचारधारा में पूर्णतः धर्मनिरपेक्ष था। तो इनमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा या से कथन सही है या है। तो अपन देखें जो गदर साप्ताहिक पत्र प्रकाशित हुआ था तो इसके संदर्भ में अपन को बताना है। तो इसमें जो पहला दिया है कि यह युगांतर आश्रम द्वारा आरंभ किया गया साप्ताहिक पत्र था, तो ये वाला तो बिल्कुल सही हो जाएगा क्योंकि इसने नवंबर 1913 में सैन फ्रांसिस्को में अपना जो मुख्यालय है वो युगांतर आश्रम से प्रारंभ किया था और वहीं से उन्होंने अपनी जो साप्ताहिक पत्रिका है उसको भी प्रकाशित किया था। इसलिए इसका पहला वाला कथन बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि गदर का प्रथम जो अंक था वो गुरुमुखी में प्रकाशित हुआ था, तो ये वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा क्योंकि गदर का प्रथम अंक जो था वो उर्दू में प्रकाशित हुआ था, ना कि गुरुमुखी में। फिर उर्दू के बाद गुरुमुखी में प्रकाशित हुआ था, लेकिन सबसे पहले वह उर्दू में ही प्रकाशित हुआ था, इसलिए इसका दूसरा वाला कथन बिल्कुल गलत हो जाएगा। और इसमें जो तीसरा दिया है कि यह अपनी विचारधारा में पूर्णतः धर्मनिरपेक्ष था, तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा क्योंकि इसमें विभिन्न धर्मों और क्षेत्रों से जो संबंधित नेताओं थे उनको इस आंदोलन में स्वीकार किया गया था, जैसे लाला हरदयाल हो गए, मौलवी बरकत उल्लाह हो गए और रामचंद्र, इन सभी नेताओं को इसमें शामिल किया था। और जो गदर साप्ताहिक पत्र प्रकाशित किया गया था तो इसमें राष्ट्रवादी जो अभिवादन वंदे मातरम था उसको रैली के नारे के रूप में अपनाया गया था, ना कि जो सिख धर्म का अभिवादन शब्द है यानी कि सत श्री अकाल था उसको अपनाया गया था। इसलिए जो इसमें पूर्णतः धर्मनिरपेक्ष शब्द आ रहा है तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और जब यह पत्र प्रकाशित किया जाना था तो इसके जो गठन में सबसे ज़्यादा योगदान दिया था तो वो पंजाब के सिखों ने ही दिया था, लेकिन उन्होंने किसी प्रकार से जो उनका अभिवादन शब्द था सत श्री अकाल उसको नहीं अपनाया, जबकि जो राष्ट्रवादी अभिवादन वंदे मातरम था उसको रैली का एक नारा बनाया था। इसीलिए इसमें जो पूर्ण धर्मनिरपेक्ष शब्द है तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका बी हो जाएगा कि केवल एक और तीन इसका सही आंसर है। और अब अपन चलते हैं question number next, question number सड़सठ है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार की। पहला दिया है कि उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु में वृद्धि करने के लिए संविधान संशोधन की आवश्यकता होती है। और दूसरा दिया है कि उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों के वेतन में वृद्धि करने के लिए संविधान संशोधन की आवश्यकता होती है। तो इनमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा कथन सही है या है। तो अब अपन देखें, इसमें जो पहला दिया है कि उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की आयु में यदि वृद्धि करना है तो उसके लिए संविधान संशोधन की आवश्यकता पड़ेगी, तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और जो भारत संविधान है उसमें तीन प्रकार के संविधान संशोधन होते हैं, यानी कि एक जो संशोधन होता है वो होता है साधारण बहुमत द्वारा। और जो साधारण बहुमत है उसका मतलब है कि यदि किसी पक्ष में 136 वोट पड़े और दूसरे में यदि 137 वोट पड़े तो जिसमें एक मत भी अधिक पड़ा तो वही जीत जाता है, यानी कि यही कहलाता है साधारण बहुमत। और फिर इसमें जो दूसरी रीति है संशोधन करने की वो है कि संसद के एक विशेष बहुमत द्वारा संशोधन, यानी कि जिस सदन में जितने भी सदस्य उपस्थित हैं तो उसमें से दो तिहाई मत पड़ने चाहिए, तभी वह संशोधन होगा। और इसका जो तीसरी रीति है संशोधन करने की, जो सबसे कठिन नीति भी मानी जाती है, वह है कि संसद के विशेष बहुमत तो होगा, लेकिन उसके साथ भी जो आधे राज्य विधानमंडल है उसके अनुमोदन की भी आवश्यकता पड़ेगी, तभी वह संशोधन होगा। तो इस प्रकार भारत में तीन रीतियों से संविधान संशोधन होता है। और यह जो आयु में वृद्धि की गई थी तो यह जो संशोधन हुआ था यह तीसरी रीति के अनुसार हुआ था, यानी कि संसद में विशेष बहुमत और आधे राज्य विधानमंडलों के अनुमोदन द्वारा यह संशोधन किया गया। और यह जो संशोधन हुआ था ये पंद्रहवां संविधान संशोधन हुआ था जो कि सन उन्नीस सौ तिरसठ में किया गया था। और इसमें जो दूसरा दिया है कि उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों के वेतन में वृद्धि करने के लिए संविधान संशोधन की आवश्यकता होती है, तो यह वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि यदि किसी भी उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन में यदि वृद्धि करना है या फिर उसमें कमी करना है तो यह संसद द्वारा निर्धारित किया जाता है, यानी कि इसमें एक विधायी प्रक्रिया होती है, उसी के द्वारा इसको निर्धारित किया जाता है, ना कि संविधान संशोधन से इसको निर्धारित किया जाता है। इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा, आंसर नंबर इसका ए हो जाएगा कि केवल एक सही है। और अब अपन चलते हैं question number next, question number अड़सठ है कि अटल नवाचार उपलब्धि संस्थान रैंकिंग यानी कि A R I I A के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया है, इसका उद्देश्य उद्यमिता के विकास से संबंधित संकेतकों पर उच्चतर शिक्षा संस्थानों की रैंकिंग करना है।
और दूसरा दिया है कि यह शिक्षा मंत्रालय द्वारा जारी किया जाता है। तो इनमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है या है। तो अब अपन देखें जो अटल नवाचार उपलब्धि संस्थान रैंकिंग है, इसके संदर्भ में अपन को बताना है। तो इसमें जो पहला दिया है कि इसका उद्देश्य उद्यमिता के विकास से संबंधित संकेतकों पर उच्चतर शिक्षा संस्थानों की रैंकिंग करना है, तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि यह शिक्षा मंत्रालय द्वारा जारी किया जाता है, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका सी हो जाएगा कि एक और दो दोनों सही है। और अभी जो हाल ही में अटल नवाचार उपलब्धि संस्थान रैंकिंग 2020 से जारी किया गया है, इसमें शीर्ष पर जो है वो है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास जो है वो इसमें शीर्ष रैंक पर है। और अब अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है कि मानव शरीर में प्रतिरक्षा तंत्र के संदर्भ में बी कोशिकाओं और टी कोशिकाओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या सी सही है या है। पहला दिया है कि बी कोशिकाएं सहज प्रतिरक्षा के लिए उत्तरदायी होती हैं, जबकि टी कोशिकाएं उपार्जित प्रतिरक्षा के लिए उत्तरदायी होती हैं। और इसमें जो दूसरा दिया है कि बी कोशिकाएं प्रतिरक्षी यानी कि एंटीबॉडी अणुओं का उत्पादन करती हैं, जबकि जो टी कोशिकाएं हैं वो नहीं करती हैं। तो इसमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें जो प्रतिरक्षा तंत्र है इसके संदर्भ में जो बी कोशिका और टी कोशिका हैं इसके बारे में बताना है। तो इसमें जो पहला दिया है कि बी कोशिकाएं सहज प्रतिरक्षा के लिए उत्तरदायी होती हैं, जबकि जो टी कोशिकाएं हैं वो उपार्जित प्रतिरक्षा के लिए उत्तरदायी होती हैं, तो ये वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा। और यह जो सहज प्रतिरक्षा है यह एक प्रकार की अविशिष्ट रक्षा है जो कि जन्म के समय से ही मौजूद होती है। जैसे अपन देखें जो मुंह में लार बनती है और आंखों में आंसू आते हैं और जो अमाशय है उसमें अम्ल का निर्माण होता है, तो यह हमारे जन्म से ही उपस्थित होता है और इन्हीं को कहते हैं सहज प्रतिरक्षा, क्योंकि वे सहज से ही अपने शरीर में विद्वान होते हैं। और इसमें जो उपार्जित प्रतिरक्षा है इसका मतलब होता है कि रोगजनक विशिष्ट, मतलब कि यदि हमारे शरीर में कोई रोग आ रहा है तो जब वो पहली बार आएगा तो उसे बहुत नॉर्मल से हैंडल करेगा, लेकिन यदि वही रोग दोबारा हमारे शरीर पर अटैक करेगा तो जो हमारे प्रतिरक्षा हैं यानी कि जो बी कोशिकाएं हैं और टी कोशिकाएं, ये बहुत ही जल्दी उसका जवाब दे देंगी, क्योंकि यह जो रोग है वो पहले हमारे शरीर पर आ गया था और हमारा जो शरीर है उसने पहले उसको परख लिया था कि इसकी कौन-कौन सी कमियां हैं। तो जब ये दोबारा आएगा तो फिर ये इसको मुंह तोड़ जवाब देगा और फिर हमारे शरीर की रक्षा करेगा। और इसमें जो पहला दिया था कि बी कोशिकाएं सहज प्रतिरक्षा के लिए उत्तरदायी होती हैं, जबकि टी कोशिकाएं उपार्जित प्रतिरक्षा के लिए उत्तरदायी होती हैं। तो इसमें जो बी कोशिकाएं और टी कोशिकाएं हैं दोनों जो उपार्जित प्रतिरक्षा हैं उनके लिए उत्तरदायी होती हैं, ना कि जो बी कोशिकाएं हैं वो सहज प्रतिरक्षा के लिए। इसलिए जो पहला वाला कथन है ये वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि बी कोशिकाएं प्रतिरक्षी एंटीबॉडी अणुओं का उत्पादन करती हैं जबकि टी कोशिकाएं नहीं करती हैं, तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि जो टी कोशिकाएं होती हैं तो वो अणु का उत्पादन नहीं करती जबकि अणु का उत्पादन करने में सहायता करती हैं। इसीलिए जो दूसरा कथन है ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका बी हो जाएगा कि केवल दो सही है। और अब अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर सत्तर है कि संसदीय राजभाषा समिति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा इससे सही है या है। पहला दिया है यह बीस सदस्यों से मिलकर बनती है, जिनमें दस सदस्य जो हैं वो लोकसभा के और जो दस सदस्य हैं वो राज्यसभा से होते हैं। और इसमें जो दूसरा दिया है कि लोकसभा का अध्यक्ष इस समिति का अध्यक्ष होता है। तो इनमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है या है। तो अब अपन देखें जो संसदीय राजभाषा समिति है इसके संदर्भ में अपन को बताना है। तो यह जो राजभाषा समिति है इसका गठन अनुच्छेद जो तीन सौ चवालीस का चौथा भाग है उसमें वर्णन किया जाता है। और यह जो राजभाषा है इसका गठन सन उन्नीस सौ सत्तावन में किया गया था और इस समिति का गठन इसलिए किया गया था ताकि जो हिंदी का उपयोग हो रहा है उसकी समीक्षा की जा सके कि अभी वो कहाँ तक पहुँची है, यानी कि किस प्रकार से उसका उपयोग किया जा रहा है। इसी की समीक्षा करने के लिए सन उन्नीस सौ सत्तावन में संसदीय राजभाषा समिति का गठन किया गया था। और इसी के बारे में बताना है कि इसमें जो पहला दिया है कि यह बीस सदस्यों से मिलकर बनती है, तो ये वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि यह बीस सदस्यों से मिलकर नहीं बनती, जबकि यह तीस सदस्यों से मिलकर बनती है, जिनमें से जो बीस सदस्य होते हैं वो लोकसभा से होते हैं, जबकि जो दस सदस्य होते हैं वो राज्यसभा से होते हैं। इसीलिए इसका जो पहला कथन है ये वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि लोकसभा का अध्यक्ष इस समिति का अध्यक्ष होता है, तो ये वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि इसका अध्यक्ष चुना जाता है। लेकिन यदि अपन परंपरा के अनुसार देखें तो जो केंद्रीय गृह मंत्री होते हैं वही इस समिति के अध्यक्ष होते हैं और अभी भी होते जा रहे हैं। इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका डी हो जाएगा कि ना तो एक और ना ही दो। और अब अपन चलते हैं question number next, question number इकहत्तर है कि उन्होंने महिला मताधिकार की मांग करने हेतु भारत सचिव मोंटेगू से मिलने के लिए लंदन में एक प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किया। उन्होंने पुरुषों और महिलाओं दोनों के लिए मत अधिकार की समान पात्रता की मांग करते हुए कांग्रेस के अधिवेशन में एक प्रस्ताव भी प्रस्तुत किया। उन्हें कांग्रेस का अध्यक्ष भी चुना गया था। उन्होंने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग भी लिया था। तो इसमें आपको बताना है कि इसमें किसका वर्णन किया जा रहा है। तो इसमें जो ए दिया है सरोजिनी नायडू, बी दिया है विजय लक्ष्मी पंडित, सी दिया है सरला देवी चौधरानी और डी दिया है एनी बेसेंट। तो इनमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें कि उन्होंने महिला मताधिकार की मांग करते हुए भारत के जो सचिव मोंटेगू थे उनसे मिलने के लिए वो लंदन में प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व उन्होंने किया था। तो और फिर उन्होंने आगे जाकर पुरुष और महिलाओं दोनों के लिए मताधिकार की जो समान पात्रता है उसकी मांग रखी थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, आंसर नंबर इसका ए हो जाएगा कि सरोजिनी नायडू। और जो सरोजिनी नायडू है इन्हें भारत कोकिला के नाम से भी जाना जाता है। और जो सरोजिनी नायडू हैं यह एक प्रतिष्ठित कवित्री थी और एक प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी थी और इसके साथ साथ एक महान वक्ता भी थी। और जो सरोजिनी नायडू हैं तो ये जो गोलमेज सम्मेलन है उसमें भाग लेने वाली प्रथम भारतीय महिला भी थी, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर ए हो जाएगा कि सरोजिनी नायडू। और अब अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है कि निम्नलिखित संसदीय क्रियाविधियों में से कौन सी सार्वजनिक महत्व के मुद्दों को उठाने के साधन हैं। पहला दिया है ध्यान आकर्षण प्रस्ताव, दूसरा दिया है शून्यकाल, तीसरा दिया है अल्पकालिक चर्चा और चौथा दिया है कि राज्यसभा में विशेष उल्लेख। तो इनमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें कि जो संसद की क्रियाविधि है उसमें से यदि सार्वजनिक के मुद्दे उठाने हैं तो उसके लिए कौन-कौन से प्रावधान किए गए हैं। तो इसमें जो पहला दिया है कि ध्यान आकर्षण प्रस्ताव, तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा क्योंकि जो ध्यान आकर्षण प्रस्ताव है तो इसमें जो पीठासीन अधिकारी होते हैं उनकी अनुमति से जो सदस्य हैं उनको अपने विचार रखने के लिए कहा जाता है और सरकार को अपना पक्ष रखने का अवसर भी प्रदान किया जाता है। इसलिए इसका जो पहला वाला कथन है ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि शून्यकाल, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा क्योंकि जो शून्यकाल होता है वो प्रश्नकाल के तुरंत बाद आरंभ होता है और इसमें सबसे अच्छी विशेषता है कि इसे किसी भी पूर्व सूचना के बिना जो मामले हैं उनको उठाने के लिए सदस्य को अधिकार प्राप्त होते हैं। और इसमें जो तीसरा दिया है कि अल्पकालिक चर्चा, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा क्योंकि जो अल्पकालिक चर्चा होती है तो इसमें उन उपायों को रखा जाता है जो बहुत ही आवश्यक होते हैं, उन्हीं को इसमें रखा जाता है। और जब अल्पकालिक चर्चा प्रारंभ होती है तो इसमें सदन के समक्ष ना कोई प्रस्ताव होता है और ना ही चर्चा के अंत में कोई मतदान किया जाता है। और इसमें जो चौथा दिया है कि राज्यसभा में विशेष उल्लेख, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि यह सदस्यों को शीघ्र अतिशीघ्र सदन में लोक महत्व के ऐसे विभिन्न मामलों को उठाने के लिए सक्षम बनाती हैं जो अन्यथा किसी अन्य रूप में नहीं उठाए जाएंगे। और जब इसमें मुद्दे उठाए जाते हैं तो इसकी जो कार्रवाई होती है वो तीस दिन के अंदर ही समाप्त हो जाती है। इसीलिए इसका जो चौथा कथन है ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका डी हो जाएगा कि एक दो तीन और चार सही है। और अब अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है कि भारत के संविधान में यथा प्रतिष्ठापित मूल कर्तव्यों की विशेषताओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया है मूल कर्तव्य भारतीय नागरिकों के साथ साथ विदेशी नागरिकों दोनों पर लागू होते हैं। और इसमें जो दूसरा दिया है कि इन्हें संसद द्वारा उपयुक्त विधान के माध्यम से लागू कराया जा सकता है। तो इनमें से आपको बताना है कि कौन सा या से कथन सही है यह है। तो अब अपन देखें जो मूल कर्तव्य हैं इसके विशेषताओं के संदर्भ के बारे में बताना है कि कौन-कौन से कथन सही है या हैं। तो इसमें जो पहला दिया है कि मूल कर्तव्य भारतीय नागरिकों के साथ-साथ विदेशी नागरिकों दोनों पर लागू होते हैं, तो ये वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि मूल कर्तव्य जो होते हैं वो केवल और केवल भारतीय नागरिकों पर लागू होते हैं, ना कि विदेशी नागरिकों पर। हालांकि जो कुछ मूल अधिकार हैं वो जरूर विदेशी नागरिकों को प्राप्त हैं, जबकि जो मूल कर्तव्य हैं वो विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है। इसीलिए जो पहला वाला कथन है ये वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि इन्हें संसद द्वारा उपयुक्त विधान के माध्यम से लागू कराया जा सकता है, तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका बी हो जाएगा कि केवल दो। और जो मूल कर्तव्य हैं इसको सोवियत संघ यानी कि रूस से अपनाया गया है। और जो मूल कर्तव्य है इसको बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा अपनाया गया था, और जिसमें जो सिफारिशें की थी वो सरदार स्वर्ण सिंह समिति ने की थी। और अपन देखें कि इन सभी को अपन ट्रिक से कैसे पढ़ेंगे। देखिए जो मूल कर्तव्य यानी कि प्रारंभिक कार्य, और जब अपन कोई कार्य करेंगे पहला वाला, तो अपन उसके लिए रूठ जाते हैं कि नहीं पहले हमको यही कार्य करना है, रूठना यानी कि रूस आ जाएगा। यानी कि जब अपन मूल कार्य की बात करते हैं तो उसके लिए अपन रूठ जाते हैं, और जब अपन मूल कर्तव्य करते हैं तो उसके लिए जब अपन रूठ जाते हैं तो उसको अपन स्वर्ण की तरह चमका देते हैं, क्योंकि उसके लिए अपन रूठ गए थे और अब अपन उस कार्य को स्वर्ण की तरह चमका देंगे। यानी कि सरदार स्वर्ण सिंह समिति है, उनकी सिफारिशों पर मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया था और यह बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया था। दोस्तों, यदि आपको ये ट्रिक अच्छी लग रही हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे चैनल पर यदि आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आप भी हमारे परिवार के सदस्य बन सकें। और अपन चलते हैं question number next. Question number चौहत्तर है कि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस की विशेषताओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार किया दिया है कि इसने भारत के राज्य सचिव यानी कि भारत मंत्री के कार्य जो हैं वो राष्ट्रमंडल मामलों के राज्य सचिव को हस्तांतरित कर दिए गए थे। और इसमें जो दूसरा दिया है कि इसने सिविल सेवा में नियुक्ति और पदों का आरक्षण समाप्त कर दिया। तो इनमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें जो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस था उसके कौन-कौन सी विशेषताएं हैं। तो इसमें जो पहला दिया है कि इसने भारत के राज्य सचिव यानी कि जो भारत मंत्री है उसके जो कार्य हैं वो राष्ट्रमंडल के राज्य सचिव को हस्तांतरित कर दिए थे। तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि इसने सिविल सेवाओं में नियुक्ति और पदों का आरक्षण जो है उसको समाप्त कर दिया था, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा, आंसर नंबर इसका सी हो जाएगा कि एक और दो दोनों सही है। और अब अपन चलते हैं question number next. Question number पचहत्तर है कि भारत में पुर्तगाली शासन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया है कि सभी औपनिवेशिक शक्तियों में से भारत में पुर्तगालियों की उपस्थिति सबसे लंबी अवधि तक रही। दूसरा दिया है कि पुर्तगालियों द्वारा भारत में प्रथम फैक्ट्री कालीकट में स्थापित की गई थी। और तीसरा दिया है कि पुर्तगालियों द्वारा बम्बई शहर दहेज के रूप में अंग्रेजों को उपहार में दिया गया था। तो इनमें से आपको बताना है कि कौन से कथन इसके सही हैं। तो अब अपन देखें जो भारत में पुर्तगालियों का शासन था ये सन चौदह सौ अंठानवे से प्रारंभ होकर ये सन उन्नीस सौ इकसठ तक चला था।
और अपन देखें इसमें जो पहला दिया है कि सभी औपनिवेशिक शक्तियों में से भारत में पुर्तगालियों की उपस्थिति सबसे लंबी अवधि तक रही थी, तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि अंग्रेजों का शासन चला गया था लेकिन जो पुर्तगाली थे उनका शासन जरूर था, वो भी 1961 तक, क्योंकि 1961 में जो गोवा है उसको पुर्तगालियों से मुक्त कराया गया था, इसीलिए इनका जो शासन था वो 1961 तक रहा था। और इसमें जो दूसरा दिया है कि पुर्तगालियों द्वारा भारत में प्रथम फैक्ट्री जो थी वो कालीकट में स्थापित की गई थी, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो तीसरा दिया है कि पुर्तगालियों द्वारा बम्बई शहर जो है वो दहेज के रूप में अंग्रेजों को उपहार में दिया गया था, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका डी हो जाएगा कि एक, दो और तीन इसका सही आंसर है। और अब अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया है भारत का संविधान राज्य सरकारों को केवल घरेलू स्रोतों से उधार लेने का अधिकार देता है। दूसरा दिया है कि यदि किसी ऐसे उधार का जो केंद्र द्वारा राज्य को दिया गया था कोई भाग अभी भी बकाया है तो राज्य जो है वो केंद्र की सहमति के बिना कोई उधार नहीं ले सकता है। और इसमें जो तीसरा दिया है कि कराधान की अवशिष्ट शक्ति संसद में निहित होती है। तो इनमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। इसमें जो पहला दिया है कि भारत का संविधान राज्य सरकारों को केवल घरेलू स्रोतों से उधार लेने का अधिकार देता है, तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी कि जो घरेलू स्रोत है यानी कि केंद्र सरकार से उधार ले सकती है लेकिन विदेश से उधार नहीं ले सकता है राज्य सरकार, तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि यदि किसी ऐसे उधार का जो केंद्र द्वारा राज्य को दिया गया था कोई भाग अभी भी बकाया है तो राज्य केंद्र की सहमति के बिना कोई उधार नहीं ले सकता है, तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि जब तक आप पुराना उधार नहीं चुकाओगे तब तक आप नया उधार कैसे लोगे, तो वही इसमें नीति चलती है। इसीलिए जो कथन दूसरा है ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो तीसरा दिया है कि कराधान की अवशिष्ट शक्ति जो है वो संसद में निहित है, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा। यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका डी हो जाएगा कि एक, दो और तीन इसका सही आंसर है। और अब अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है कि भारत की राज्य व्यवस्था उत्तरदायी सरकार के सिद्धांत पर आधारित है। इस संदर्भ में भारतीय संविधान मंत्रियों के लिए निम्नलिखित उत्तरदायित्व में से किसका प्रावधान करता है? पहला दिया है सामूहिक उत्तरदायित्व का, दूसरा दिया है व्यक्तिगत उत्तरदायित्व का, तीसरा दिया है विधिक उत्तरदायित्व का। तो इनमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें कि जो भारत की राज्य व्यवस्था में उत्तरदायी सरकार है उसके सिद्धांत पर अपन को बताना है कि जो मंत्री होते हैं उनके लिए कौन-कौन से प्रावधान किए गए हैं। तो इसमें जो पहला दिया है कि सामूहिक उत्तरदायित्व, तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि सामूहिक उत्तरदायित्व का मतलब है कि यदि कोई प्रस्ताव पारित किया गया है तो उसे जितने मंत्रिमंडल में सदस्य हैं उन सभी को मानना पड़ेगा। तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि व्यक्तिगत उत्तरदायित्व, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि जो व्यक्तिगत उत्तरदायित्व है इसका मतलब होता है कि राष्ट्रपति किसी मंत्री को उस समय भी पद से हटा सकता है जब मंत्रिपरिषद को लोकसभा का विश्वास प्राप्त होता है। हालांकि जो राष्ट्रपति होते हैं वो केवल प्रधानमंत्री की सलाह पर ही किसी मंत्री को हटाते हैं। और यह जो व्यक्तिगत उत्तरदायित्व है इसका जो वर्णन है वो अनुच्छेद 75 में किया गया है और जो सामूहिक उत्तरदायित्व है इसका भी वर्णन अनुच्छेद 75 में ही किया गया है। और इसमें जो तीसरा दिया है कि विधिक उत्तरदायित्व, तो ये वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि यह जो उत्तरदायित्व है ये ब्रिटेन में प्रचलित है, ना कि भारत में। और इसका मतलब होता है कि किसी सार्वजनिक कार्रवाई के लिए राजा के प्रत्येक आदेश को किसी मंत्री द्वारा प्रतिहस्ताक्षरित किया जाता है और यदि जो राजा होता है वो यदि किसी आदेश या कानून का उल्लंघन करता है तो इसके लिए जो मंत्री होते हैं उनको उत्तरदायी ठहराया जाता है, ना कि किसी राजा को ठहराया जाता है। इसलिए इसका तीसरा वाला कथन बिल्कुल गलत हो जाएगा, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका ए हो जाएगा कि केवल एक और दो सही है। और अब अपन चलते हैं question number next, question number अठहत्तर है कि निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। एक तरफ दिया है सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान हुई घटना और दूसरी तरफ दिया है क्षेत्र या राज्य। पहला दिया है कनिंघम सर्कुलर विरोधी जो आंदोलन है ये असम से संबंधित है। दूसरा दिया है कि वन कानून विरोधी आंदोलन महाराष्ट्र, मध्य प्रांत और कर्नाटक से संबंधित है, जबकि जो भाड़ा विरोधी आंदोलन है ये उत्तर प्रदेश से संबंधित है। तो इनमें से आपको बताना है कि कौन सा इसका सही सुमेलित है। तो अब अपन देखें इसमें जो पहला दिया है कि कनिंघम सर्कुलर विरोधी आंदोलन यह असम से संबंधित है, तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि वन कानून विरोधी आंदोलन महाराष्ट्र, मध्य प्रांत और कर्नाटक से संबंधित है, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो तीसरा दिया कि भाड़ा विरोधी आंदोलन उत्तर प्रदेश से संबंधित है, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर डी हो जाएगा कि एक, दो और तीन इसका सही आंसर है। और अब अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर उन्यासी है कि होम रूल लीग आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया है इसका उद्देश्य भारत में स्वशासन प्राप्त करना था। दूसरा दिया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्वीकृति से होम रूल लीगों की स्थापना की गई थी। और तीसरा दिया है कि इसके सदस्यों में मोहम्मद अली जिन्ना, सर एस सुब्रमण्यम अय्यर जैसे प्रमुख नेता थे। तो इसमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें जो होम रूल लीग आंदोलन हुआ था तो इसके संदर्भ में अपन को बताना है। तो इसमें जो पहला दिया है कि इसका उद्देश्य भारत में स्वशासन प्राप्त करना था, तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और यह जो होम रूल लीग आंदोलन है तो इसको दो जगह प्रारंभ किया गया था, एक ही सन पर, यानी कि सन 1916 में जो तिलक है उन्होंने बेलगांव में भारतीय होम रूल लीग आरंभ किया था, जबकि सन 1916 में ही लेकिन सितंबर में मद्रास में होम रूल लीग की स्थापना की थी। और उनमें से दोनों का यही उद्देश्य था कि भारत में स्वशासन प्राप्त करना, इसीलिए जो पहला वाला कथन है ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्वीकृति से होम रूल लीग की स्थापना की गई थी, तो ये वाला बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि उस समय जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थे उनके मध्य स्वीकृति नहीं बनी थी और इसीलिए फिर जो होम रूल लीग है उसकी अलग से स्थापना की गई थी, ना कि उसकी स्वीकृति से की गई थी। और इसमें जो तीसरा दिया है कि इसके सदस्यों में मोहम्मद अली जिन्ना, सर एस सुब्रमण्यम अय्यर जैसे प्रमुख नेता थे, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका सी हो जाएगा कि केवल एक और तीन सही है। और अब अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर अस्सी है, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है कि ब्रिटिश भारत के दौरान निम्नलिखित ब्रिटिश गवर्नर जनरलों में से किसने अहस्तक्षेप की नीति का पालन किया था? पहला दिया है लॉर्ड कॉर्नवालिस, दूसरा दिया है सर जॉर्ज बार्लो, तीसरा दिया है लॉर्ड मिंटो प्रथम। तो इनमें से आपको बताना है कि इसका कौन सा आंसर सही है। तो अब अपन देखें कि जो अहस्तक्षेप की नीति यानी कि नॉन इंटरवेंशनिज्म, यह अपन कहें कि अहस्तक्षेप यानी कि नॉन इंटरवेंशन, तो यह एक प्रकार की विदेश नीति है जो कहती है कि राजनीतिक शासकों को विदेशी राष्ट्रों के मामलों में हस्तक्षेप करने से बचना चाहिए, लेकिन जो कूटनीति और व्यापार है उसको बनाए रखना चाहिए। और जब तक प्रत्यक्ष आत्मरक्षा की बात ना हो तब तक युद्ध को टालते रहना चाहिए। यही कहलाती है अहस्तक्षेप की नीति। और अपन देखें इसमें जो पहला दिया है कि लॉर्ड कॉर्नवालिस ने यह नीति अपनाई थी, तो ये वाला बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो दूसरा दिया है कि सर जॉर्ज वार्लो ने भी यह नीति अपनाई थी, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें जो तीसरा दिया है कि लॉर्ड मिंटो प्रथम ने यह नीति अपनाई थी, तो ये वाला भी बिल्कुल सही हो जाएगा। और यही तीन गवर्नर जनरल थे जिन्होंने अहस्तक्षेप की नीति अपनाई थी, यानी कि इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर इसका डी हो जाएगा कि एक दो और तीन इसका सही आंसर है। और दोस्तों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल पर यदि आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आप भी हमारे परिवार के सदस्य बन सकें। और दोस्तों प्रेस बेल आइकन बटन को जरूर दबाएं ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों अब अपन मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद जय भारत। अपना ध्यान रखिए, घर पर रहिए और सुरक्षित रहिए।